2 दिसंबर 2023 शनिवार का rashifal. mesh राशि वालों की आज कार्य क्षेत्र में किसी नवीन मित्र से भेंट होगी। कार्य क्षेत्र की महत्वपूर्ण समस्या में मित्रों का भरपूर सहयोग मिलेगा, जिससे समस्या से उभरने में सफल होंगे। कोर्ट कचहरी के मामले में विवाद बढ़ सकता है। मिथुन राशि वालों के आज कार्य क्षेत्र में अत्यधिक व्यस्तता बनी रहेगी। कोई शुभ समाचार मिल सकता है। विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई की दृष्टि से आज का दिन अच्छा नहीं रहेगा। पढ़ाई की बजाय अन्य कार्यों में मन अधिक लगेगा। आज कन्या राशि वालों को किसी महत्वपूर्ण कार्य में सफलता मिलने की बड़ी बाधा सरकारी मदद से दूर होगी। कोई पुरानी इच्छा पूर्ण होगी। गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें। सामान्य संघर्ष के पश्चात रुके हुए कार्य बनेंगे। mesh एरीज, आज कार्य क्षेत्र में किसी नवीन मित्र से भेंट होगी। कार्य क्षेत्र की महत्वपूर्ण समस्या में मित्रों का भरपूर सहयोग मिलेगा, जिससे समस्या से उभरने में सफल होंगे। कोर्ट कचहरी के मामले में विवाद बढ़ सकता है, अतः इस दिशा में विशेष सजग एवं सावधानी बरतें। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन थोड़ा संघर्ष युक्त रहेगा। अध्ययन में मन कम लगेगा। आपकी व्यापारिक स्थिति सुधरेगी। व्यवसाय के क्षेत्र में कार्यरत लोगों को नए आय स्रोतों पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। कार्य क्षेत्र की परेशानियों कम होगी। सहकर्मियों के साथ सहयोगात्मक व्यवहार बढ़ाने की कोशिश करें। नौकरी में पदोन्नति होगी। उपाय, घर में बनी पहली रोटी गाय को खिलाएं। गणेश जी के मंत्र का जाप करें। अपने किसी जरूरतमंद प्रियजन का सहयोग करें। वृषभ टॉरस, आज नौकरी के लिए इधर उधर भटक रहे लोगों को नौकरी से संबंधित शुभ समाचार मिलेगा। फौज से जुड़े लोगों को अपने शासन पराक्रम के बल पर महत्वपूर्ण सफलता मिलेगी। आप अपने शत्रु पर विजय प्राप्त करेंगे। पारिवारिक समस्याओं को लेकर मानसिक उलझनें बढ़ सकती है। संयम रखें। किसी को कटु वचन ना कहें। योजनाबद्ध तरीके से कार्य करें। सगे भाई बहनों का यथासंभव सहयोग प्राप्त होता रहेगा। धैर्य एवं साहस बनाए रखें। किसी पर अधिक विश्वास न करें। अपने ऊपर भरोसा रखें। अपनी सूझबूझ से निर्णय लें। इष्ट मित्रों का सहयोग प्राप्त होने की संभावना है। विद्यार्थियों के लिए अध्ययन की दृष्टि से अच्छा समय रहेगा। उपाय, थोड़ी सी हल्दी पानी में डालकर स्नान करें। आज जल चढ़ाने के पत्र में भरकर उसमें होली तथा अक्षत मिलाकर सूर्य देव को अर्घ्य दें। मिथुन जेमिनाई, आज कार्य क्षेत्र में अत्यधिक व्यस्तता बनी रहेगी। कोई शुभ समाचार मिल सकता है। विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई की दृष्टि से आज का दिन अच्छा नहीं रहेगा। पढ़ाई की बजाय अन्य कार्यों में मन अधिक लगेगा, जिसका पढ़ाई पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। इष्ट मित्रों से विशेष योजना पर विचार विमर्श होगा। कार्य क्षेत्र में असमंजस की स्थिति पैदा न होने दे। नौकरी में अपने अधीनस्थ एवं उच्च अधिकारियों से तालमेल बनाकर रखें। अपनी कमियों को दूसरों के समक्ष उजागर न होने दे। निजी व्यवसाय के क्षेत्र में उन्नति के साथ प्रगति होने के योग है। कृषि कार्यों में संलग्न लोगों को सहोदर भाई बहनों का सहयोग मिलेगा। उपाय, आज केले के वृक्ष की पूजा करें। बुजुर्गों का सम्मान करें। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। अपना आचरण पवित्र रखें। कर्क कैंसर, आज आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है। आपको मनपसंद भोजन प्राप्त होगा। माता से धन अथवा उपहार मिलने के योग हैं। उसका फल प्राप्त होगा। कार्य क्षेत्र में सहयोगियों के साथ मिलकर कार्य करने से लाभ होगा।
दूसरों को अपनी कमजोरी का पता न चलने दे। लोग आपकी कमजोरी का लाभ उठा सकते हैं। सहोदर भाई बहनों का भाग्य खुलेगा। लंबे समय से रुके हुए कार्य सिद्ध होंगे। शासन सत्ता से जुड़े मामले में सफलता मिलेगी। कार्य क्षेत्र में चल रही परेशानियां कम होगी। व्यापार के क्षेत्र में संलग्न लोगों को अचानक लाभ होने के योग बनेंगे। नौकरी में पदोन्नति होगी। राजनीतिक क्षेत्र में पद एवं कद बढ़ेगा। उपाय, आज सायंकाल के समय शनि चालीसा का पाठ करें। ऋण मोचक मंगल स्तोत्र का पाठ करें। गरीब लोगों को मीठा दलिया बांटें। सिंह लियो, आज शासन सत्ता से जुड़े लोगों को महत्वपूर्ण दायित्व प्राप्त होंगे। नौकरी में पदोन्नति होने का समाचार मिलेगा। पदोन्नति होगी। कर क्षेत्र में किसी विशिष्ट व्यक्ति से सहयोग एवं शांति प्राप्त होगा। विद्यार्थियों के लिए दिन विशेष अच्छा नहीं रहेगा। अध्ययन की ओर से अधिक मन लगाने की आवश्यकता है। व्यवसाय में अधिक परिश्रम करने पर उसी अनुपात में फल प्राप्ति होगी। कार्य क्षेत्र में पहले से चली आ रही बढ़ाएं दूर होगी। सकारात्मक सोच के कारण आपको समाज में मान सम्मान प्राप्त होगा। महत्वपूर्ण कार्यों के संबंध में शुभ संकेत प्राप्त होंगे। शत्रु एवं विरोधी पक्ष आपके प्रति कुछ नर्म रहेगा। कोर्ट कचहरी के मामले में कोई परिजन विशेष सहयोगी सिद्ध होगा। उपाय, आज किसी गरीब व्यक्ति को आटा तथा लाल राजमा की दाल दान करें। एक समय नमक ना खाएं। मीठा भोजन करें। किसी जरूरतमंद परिजन की आर्थिक मदद करें। कन्या वर्गो, आज किसी महत्वपूर्ण कार्य में सफलता मिलने की बड़ी बाधा सरकारी मदद से दूर होगी। कोई पुरानी इच्छा पूर्ण होगी। गुप्त शत्रुओं से सावधान रहें। सामान्य संघर्ष के पश्चात रुके हुए कार्य बनेंगे। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अधिक खर्चीला साबित हो सकता है। पढ़ाई के लिए विदेश जाने की योजना बन सकती है अथवा उच्च शिक्षा प्राप्ति हेतु घर से दूर जाना पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में व्यवसाय करने वाले लोगों को अधिक परिश्रम करने पर भी सामान लाभ मिलेगा। नौकरी में सहयोगियों के साथ मतभेद आदि उभर सकते हैं। क्रोध पर नियंत्रण रखें। बनते कार्य में विघ्न बाधाएं दूर। अपनी सोच को सकारात्मक रखें। विदेश सेवा से जुड़े लोगों को लाभ होगा। उपाय, आज तेल मालिश कर स्नान करें। पीपल के वृक्ष की पूजा करें। आज हनुमान जी की आराधना करें। उन्हें गुड़ के बने हुए पकवान को भोग के रूप में अर्पित करें। तुला लिब्रा, आज कार्य क्षेत्र में कोई ऐसी घटना कर सकती है जिसका कार्य क्षेत्र में कार्य पर प्रभाव पड़ेगा। किसी महत्वपूर्ण कार्य की जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। राजनीति में आपका पद एवं कद बढ़ सकता है। विद्यार्थियों के लिए अध्ययन की दृष्टि से आज का दिन अच्छा रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में सफलता प्राप्त हो सकती है। कार्य क्षेत्र में पहले से सोचे समझे कार्यों में सफलता मिलेगी। आप समाज में अपना स्थान बनाने में सफल होंगे। लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के संयोग बनोगे। रुके हुए सभी रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। कार्य क्षेत्र में पुरानी सभी समस्याएं सुलझेंगी तथा सफलता के नए मार्ग मिलने की संभावना है। नौकरी में पदोन्नति होने की शुभ सूचना प्राप्त होगी। उपाय, आज अपने पूजा घर में अपने इष्ट देव की प्रार्थना मूर्ति के समक्ष देसी घी का दीपक प्रस्तुत कर अपने इष्ट की आराधना करें। परिवार में किसी वृद्ध व्यक्ति की सेवा करें। वृश्चिक स्कॉर्पियो, आज कार्य क्षेत्र में मित्रों से विशेष सहयोग प्राप्त होने की संभावना कम है।
अपने साहस एवं पराक्रम से स्थिति को सुधारने में सफल होंगे। सभी से अपने मन की बात नहीं करना। पैतृक संपत्ति के संबंध में वार्ता चलेगी। कार्य क्षेत्र में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। महत्वपूर्ण कार्य में सफलता के संकेत प्राप्त होंगे। कोई नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं। सगे संबंधी इष्ट मित्रों की ओर से सहयोग प्राप्त होने के योग बनेंगे। आपकी कार्यशैली से लोग प्रभावित होकर आपकी प्रशंसा करेंगे। पहले से रुके हुए मनोनुकूल कार्य बनने के संयोग बनेंगे। राजनीतिक क्षेत्र में आपको किसी विशेष अभियान का नेतृत्व करने का अवसर मिलेगा। उपाय, आज गणेश जी को दूर्वा एवं मोदक चढ़ाएं तथा ओम गम गणपति नमः मंत्र का जाप करें। गणेश चालीसा का पाठ करें। परिवार में छोटे किसी बच्चे को हरे वस्त्र दान करें। धनु सैजिटेरियस, आज कार्य क्षेत्र में व्यर्थ भाग दौड़ बनी रहेगी। व्यापार में व्यर्थ वाद विवाद से बचें। किसी महत्वपूर्ण कार्य में विलंब होने से मन खिन्न रहेगा। नौकरी में अधीनस्थ कुछ षड्यंत्र रचकर अपमानित कराने का कार्य करेगा। कोर्ट कचहरी के मामले में कोई निर्णय न आने से मन विचलित होगा। वाहन तीव्र गति से ना चलाएं, अन्यथा दुर्घटना हो सकती है। राजनीति में पद एवं प्रतिष्ठा बढ़ेगी। भोग विलास में वृत्ति रहेगी। विदेश यात्रा अथवा लंबी दूरी की यात्रा के योग बनेंगे। धन संपत्ति मामले में सफलता मिलेगी। व्यापार में नए सहयोगी लाभकारी सिद्ध होंगे। उपाय, लाल पुष्प पानी में डालकर स्नान करें। मकर कैप्रिकॉन, आज किसी अभिन्न मित्र से भेंट होगी। बौद्धिक क्षमता में वृद्धि होगी। देव ब्राह्मणों के प्रति आस्था बढ़ेगी। परिवार में कोई मांगलिक कार्य संपन्न होगा। गृहस्थ जीवन में अकारण मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं। महत्वपूर्ण कार्य में विलंब होने के कारण मन खिन्न रहेगा। राजनीतिक महत्वाकांक्षा की पूर्ति होगी। कार्य क्षेत्र में नए साथी लाभकारी सिद्ध होंगे। आपको कोई महत्वपूर्ण पद अथवा जिम्मेदारी मिलने के योग हैं। मनपसंद भोजन प्राप्त होगा। वार्तालाप में अपने शब्दों के चयन का विशेष ध्यान रखें, अन्यथा बनी बात बिगड़ सकती है। नए दोस्तों पर अत्यधिक भरोसा घातक सिद्ध हो सकता है। उपाय, माता लक्ष्मी को गुलाब के दो ताजे फूल अर्पित करें। कुंभ अक्वेरियस, आज कोई शुभ समाचार मिलेगा। स्वादिष्ट मनपसंद भोजन प्राप्त होगा। व्यापारिक समस्या का समाधान होगा। कार्य क्षेत्र में नए अनुबंध होंगे। नौकरी में उच्च अधिकारियों की निकटता का लाभ मिलेगा। परिवार संग यात्रा या देशाटन पर जाने के योग बनेंगे। राजनीतिक संबंधों का लाभ मिलेगा। समाज में मान एवं प्रतिष्ठा बढ़ेगी। किसी अनजान व्यक्ति पर अत्यधिक विश्वास करना घातक सिद्ध होगा। दूर देश से किसी प्रियजन का शुभ समाचार मिलेगा। माता पिता से आर्थिक मदद मिल सकती है। किसी बड़ी योजना को गुप्त रूप से आगे बढ़ाएं। अत्यधिक भावुकता से बचे। आय के नए स्रोत खुलने से आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। उपाय, सुराख वाला तांबे का पैसा बहते पानी में बहाएं। मीन पाइसीज, आज कार्य क्षेत्र में व्यर्थ भाग दौड़ बनी रहेगी। क्रोध पर नियंत्रण रखें, अन्यथा बात पुलिस तक पहुंच सकती है। किसी कीमती सामान की चोरी होने का भय बना रहेगा। व्यापार में कोई विश्वास पात्र व्यक्ति धोखा दे सकता है। किसी प्रियजन से दूर जाना पड़ सकता है। अनचाही यात्रा करनी पड़ेगी। राजनीतिक क्षेत्र में अत्यधिक व्यस्तता बनी रहेगी। यात्रा में वाहन कुछ तनाव दे सकता है। परिवार में व्यर्थ वाद विवाद हो सकता है। नौकरी प्राप्त करने के प्रयास सफल होने से मन प्रसन्न रहेगा। विदेश यात्रा अथवा लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के योग बनेंगे।
नौकरी में उच्च अधिकारी के कोप के शिकार हो सकते हैं। व्यापार में आय की अपेक्षा व्यय अधिक होगा। उपाय, चंद्रमा को प्रणाम करें। आप लोग वीडियो देख लेते हैं पर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, कृपया करके वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।